दुनिया में जब भी एस्ट्रोफिजिक्स या एस्ट्रोनॉमी का बात होता है तो इंडिया हमेशा शीर्ष पर होता है, क्योंकि एस्ट्रोनॉमी का जो गठन था, जो फाउंडेशन था, वो भारत से ही जुड़ा था। एस्ट्रोनॉमी को एस्ट्रोलॉजी के साथ कंफ्यूज नहीं होना है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक जाने माने भारत के एस्ट्रोफिजिसिस्ट megnad Saha के बारे में। megnad Saha का जन्म ढाका में हुआ था अठारह सौ तिरानवे में। रिलेट करना, megnad Saha एक इंडियन एस्ट्रोफिजिसिस्ट थे जिन्होंने साहा आयोनाइजेशन थ्योरी को सबके सामने रखा था। Used to describe chemical and physical condition in star. जो साहा आयोनाइजेशन इक्वेशन था वो क्या होता था, chemical and physical condition of star के बारे में हमें जानकारियाँ देता था, उनके बारे में रिसर्च वर्क था। उससे प्रेरित होकर अनेक एस्ट्रोनॉमर्स स्टार्स के जो टेम्परेचर है, एक्चुअल टेम्परेचर्स है, उनके बारे में जान सके। उनका जन्म ढाका में अठारह सौ तिरानवे को छह अक्टूबर में हुआ था। उन्होंने काफ़ी बुक्स भी लिखी हैं जिनका लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में ले दे दूंगा, आप उन्हें जाकर पढ़ सकते हैं। एजुकेशन एजुकेशन आमतौर पर उसका उनका जो प्राइमरी एजुकेशन है, आमतौर पर उनका प्राइमरी एजुकेशन जो है वो बांग्लादेश से ही था और सिग्निफिकेंट जो एजुकेशन स्थान बोलेंगे उनके लाइफ का वो है Presidency College of Kolkata. Meghnad Saha का जन्म जैसा कि बत, मैंने बताया छह अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को कहाँ हुआ था, बांग्लादेश के एक जगह में, हाँ, शारतोली नियर ढाका इन बांग्लादेश। उनके फादर का नाम था Jagannath Saha, was a grocer in the village. उस विलेज के एक सब्जी दुकान में काम करते थे। मेघनाथ के जो अर्ली लाइफ था, जो अर्ली स्टेजेस ऑफ लाइफ थे, वो बहुत पॉवर्टी से गुजरा। उन पॉवर्टी के कारण उनको खर्चा निकालने के लिए स्कूल के बाद वो अपने फैमिली शॉप पर भी काम करने लगे। आगे बढ़ते हुए हम उनके एजुकेशन की बातें करेंगे। उनका जो फॉर्मल एजुकेशन था वो जनरली बांग्लादेश पर ही था, फिर वो इंडिया जो कोलकाता हुआ, पहले बांग्लादेश और जो बंगाल था वो एक ही था, तो उसी बीच में तब वो पार्टीशन का समय था, उसी बीच में जो टर्बुलेंट पॉलिटिकल सिस्टम था, उस समय जो पॉलिटिकल सिस्टम था वो बहुत उबड़ खाबड़ सा था, बहुत विचलित सा था। तो उस टाइम में प्रोटेस्ट के बीच उनको बहुत सारी दिक्कतें उठानी पड़ी थी, क्योंकि ब्रिटिश का प्लान था कि बंगाल को डिवाइड कर दिया जाए। तो Fuller was the governor of East Bengal. उस समय फुलर ईस्ट बंगाल का क्या था, गवर्नर।
आगे देखते हैं कि one day he came to visit the collegiate college. कौन आए कॉलेजिएट कॉलेज? फुलर आए। फुलर कॉलेजिएट कॉलेज को विजिट करने आए। Along with other students Meghnad also went in the agitation. अच्छा, मेघनाथ अलग स्टूडेंट के साथ वो अपने इंडिपेंडेंस की लड़ाई के लिए जो आवाज़ उठाए उसके कारण क्या हुआ कि उसको स्कूल से सस्पेंड कर दिया गया और उनका जो स्कॉलरशिप था उसको भी रद्द कर दिया, तो उसको टर्मिनेट कर दिया गया उस स्कूल से। उसके बाद वो दूसरे एक स्कूल जिसका नाम था किशोरी जुबली स्कूल, उस स्कूल में एडमिशन लिए। फिर मेघनाथ एंट्रेंस एग्ज़ाम जो हुआ करते थे उसको भी पास किया और अव्वल नंबर आए in full eastern Bengal region, बहुत बड़ी बात थी उस समय, with highest marks in mathematics, English, Sanskrit and Bengali. उन्नीस सौ नौ में वो ढाका कॉलेज में एडमिशन हो गए। दो साल पढ़ाई करने के बाद उन्नीस सौ ग्यारह में वो I S C exam, जो I S C exam होता था वो प्रेसिडेंसी कॉलेज के लिए होता था, उसमें थर्ड रैंक आए। उसी साल में फर्स्ट रैंक जिसका जिनका था उनका नाम था सत्येंद्रनाथ बोस। तो सत्येंद्रनाथ बोस उस साल I S C exam के टॉपर थे और megnad Saha थर्ड नंबर पर थे। तो both of them took admission in Presidency College with mathematics को ऑनर्स रखते हुए दोनों ने ही एडमिशन लिया प्रेसिडेंसी कॉलेज में। Among his teacher were Jagadish Chandra Bose. पिछले वीडियो में हमने जगदीश चंद्र बोस के बारे में बात किया था, अगर नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक होगा, तो उस वीडियो को जाके जरूर देखना। तो जगदीश चंद्र बोस उनके टीचर थे, वही प्रफुल्ल चंद्र रॉय रॉय एंड अदर्स, बहुत सारे ऐसे जाने पहचाने नाम उनके टीचर्स थे और उनके बैचमेट थे सत्येंद्रनाथ बोस। इन चंद्र घोष और चंद चंद्र घोष, सॉरी मिस्टेक हुआ पर यहाँ पे इन नहीं है, और Chandra Ghosh. P C Mahalanobis was senior, यहाँ पर लिखना गलत, लिखने पर यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक है, तो उनका बैचमेट था एस एन बोस और चंद्र घोष। वही पी सी महालनोबिस उनसे एक साल क्या थे, एक साल सीनियर थे। तो मेघनाथ प्रेसिडेंसी कॉलेज में किससे मिलते हैं? सुभाष चंद्र बोस से। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेघनाथ शुरू से ही इंडिपेंडेंस मूवमेंट से जुड़े रहना चाहते थे। वो साइंस, वो अपने जो इंटरेस्ट थे साइंस के रिसर्च वो भी करते थे, लेकिन शुरू से ही वह इंडिपेंडेंस से भी जुड़े थे। उन्नीस सौ तेरह में ही graduated from Presidency College and got the second rank in the University of Calcutta. उन्होंने सेकेंड रैंक हासिल किया, whereas first one was again Satyendra Nath Bose first rank लाए। वही दूसरे स्थान पर स्थान पर कौन थे? Meghnad Saha.
नाइनटीन फिफ्टीन को both Satyendra Nath and Meghnad ranked first in M S C exam. जो एम एस सी एग्जाम हुआ बी एस सी ग्रेजुएशन करने के बाद, उनमें दोनों ही फर्स्ट स्थान पर थे। मेघनाथ ने अप्लाइड मैथमेटिक्स को अपना फ्यूचर बनाने का सोचा और वही सत्येंद्र नाथ नाथ बोस ने प्योर मैथमेटिक्स को। तो आप देख सकते हैं megnad Saha और सत्येंद्र नाथ बोस शुरू से ही एक दूसरे से कंपटीशन कर रहे थे। हालांकि उनके पर्सनल लाइफ में ऐसा कोई कंपटीशन नहीं था, मैं बस रिजल्ट के आधार पर ये बता रहा हूँ था हाँ कि उनके बीच में एक कंपटीशन था और वही जाके फ्यूचर में उन दोनों को साथ में मिलकर एक बहुत बड़ा रिसर्च पेपर पब्लिश करने का प्रोत्साहन दिया। आगे बढ़ते हैं हम India's freedom movement and science. मैंने पहले ही बताया था कि megnad Saha फ्रीडम मूवमेंट से बहुत जुड़े रहते थे। तो during nineteen thirteen through nineteen fifteen while studying in Presidency College, Meghnad got involved with Anushilan Samiti to take part in freedom fighting movement. ये अनुशीलन समिति जो थी ये एक यूथ का दल था, यूथ का एक ग्रुप था जो फ्रीडम मूवमेंट को चारों तरफ फैलाने में मदद कर रहे थे। तो उनमें megnad Saha एक पॉपुलर पार्टिसिपेंट थे, है ना। तो बाघा जतीन, बाघा जतीन का नाम आप सुने होंगे, ये एक फेमस फ्रीडम फाइटर है। तो वो भी उनके हॉस्टल आते थे। जब पढ़ाई के दौरान वह हॉस्टल में रहते थे megnad Saha, तो हॉस्टल में आके बाघा जतीन उनके साथ डिस्कशन करते थे कि फ्रीडम मूवमेंट को किस प्रकार आगे बढ़ाया जाए, किस प्रकार स्टूडेंट में फैलाया जाए। तो बिल्डिंग स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन, तो स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बाघा जतीन भी megnad Saha से मिलने उनके हॉस्टल पर आते थे। अब आगे देखते हैं कि start of career life and research. उनका जो साइंटिफिक लाइफ था, उनका जो साइंटिफिक कैरियर लाइफ था और रिसर्च था, उनकी शुरुआत ऐसे हुई कि Meghnad decided to do in research in physics and applied mathematics, but there was no proper infrastructure in Kolkata for higher research. In nineteen sixteen, Sir Ashutosh Mukherjee requested Meghnad and Satyendra Nath to teach in the newly established science college. तो मेघनाथ का इंटरेस्ट था फिजिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स के लिए, लेकिन तभी परिस्थिति नहीं थी, मतलब ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था कलकत्ता यूनिवर्सिटी में कि वह अपने पढ़ाई को, अपना जो इंटरेस्ट था उस पर वो फोकस कर पाए। लेकिन उन्नीस सौ सोलह में आशुतोष मुखर्जी के रिक्वेस्ट करने के बाद दोनों megnad Saha और सत्येंद्रनाथ बोस ने जो साइंस कॉलेज एक नया न्यूली एस्टैब्लिश हुआ था कोलकाता में नाइनटीन सिक्सटीन को, उनमें पढ़ाने का जो रिक्वेस्ट किया था आशुतोष मुखर्जी को, उन दोनों ने मान लिया। तो मेघनाथ का ड्यूटी क्या था? देखिए मेघनाथ का जो ड्यूटी था वो क्या था, क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ाने का। उस समय इंडिया में क्वांटम मैकेनिक्स बहुत ही न्यू न्यू टॉपिक्स था। स्टूडेंट्स का भी डिमांड था, उस समय के स्टूडेंट्स जो साइंटिफिक टेम्परामेंट वाले स्टूडेंट थे उनको भी डिमांड था कि नए नए टॉपिक्स को इंक्लूड किया जाए। इसीलिए इसको साइंस कॉलेज का गठन हुआ और आशुतोष मुखर्जी के कहने पर megnad Saha और सत्येंद्र नाथ बोस ने यहाँ आकर ज्वाइन किया एज ए टीचर। तो megnad Saha का ड्यूटी क्या था, क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ाना। Within a few days of starting teaching, Saha and Bose translated the paper published in German by Einstein and Mincowski on relativity into English version. कुछ ही दिन के वहाँ पे पढ़ाने के दौरान ही megnad Saha और जो सत्येंद्र नाथ बोस थे उन्होंने जो आइंस्टाइन का थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पर जो पेपर था वो जर्मनी में था, तो उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर डाला। Later this was published as a book from Kolkata University. जो ट्रांसलेशन किया उसको लेटर में पब्लिश ही किया गया कोलकाता यूनिवर्सिटी के से एक बुक के तौर पर, है ना। तो इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं साहा आयंस थ्योरी। उनके लाइफ का सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट हम कह सकते हैं साहा आयंस थ्योरी। उन्नीस सौ उन्नीस में अमेरिकन एस्ट्रोफिजिकल जर्नल पब्लिश किया कि on selective radiation pressure and its application. जो स्टार्स या स्पेस में थे उनके सिलेक्टिव रेडिएशन प्रेशर के एप्लीकेशन पर ये आयंस थ्योरी बेस्ड था साहा का। तो ये रिसर्च पेपर पब्लिश हुआ उन्नीस सौ उन्नीस में। तो slowly slowly his expertise became astrophysics. उनका जो इंटरेस्ट था वो एस्ट्रोफिजिक्स के तरफ बहुत ज़्यादा उनको आकर्षित किया। एस्ट्रोफिजिक्स जो टॉपिक था वो उनको बहुत आकर्षित किया। तो Saha ions theory was published by nineteen twenty. Meghnad Saha establish himself as one of the leading scientist in physics. Saha उनके उसके बाद अपना जो हायर स्टडी थे उसको, वैसे तो वो टीचर के रूप में कलकत्ता कॉलेज में, साइंस कॉलेज में पढ़ा रहे थे, लेकिन जो उनका जो इंटरेस्ट था उनको बजाय रखने के लिए वह अब्रॉड चले गए दो साल। कहाँ पर? Imperial College London and at a research laboratory in Germany. इसके आगे बढ़ते हैं हम vision in India, science and politics. उनका एक इंडिया को लेकर बहुत बड़ा विजन था। वो पॉलिटिक्स में भी थे, इंडिपेंडेंस मूवमेंट में भी थे, साइंस से भी जुड़े हुए थे। तो उन्नीस सौ सत्ताईस में Meghnad was elected as a fellow of London Royal Society. मतलब वह साइंटिस्ट के तौर पर तब बेहद पॉपुलर हो चुके थे पूरे देश और दुनिया में, है ना। He wanted to set up modern research laboratory laboratory in Kolkata. तो एक मॉडर्न रिसर्च लेबोरेटरी कोलकाता में वो खोलना चाहते थे। तो यही था उनका बहुत बड़ा विजन। वो इंडिया में ऐसे लैब्स जो नहीं थे उस समय, जो उन्होंने देखा था जर्मनी में या लंदन में, उनको यहाँ पर वो लाना चाहते थे, but was not very successful. हालांकि आपको समझ में ये तो आगे ही गया होगा कि नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में हमारा जो फ्रीडम मूवमेंट था वो टॉप लेवल पर था, तो उसके कारण ये सब चीज़ें सक्सेसफुल नहीं हो पाया। वो क्या कि उसके बाद इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में चले गए। नाइनटीन थर्टी टू को Uttar Pradesh Academy of Science was established. तो नाइनटीन थर्टी टू को उत्तर प्रदेश साइंस एकेडमी तो जो था उनका उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट किया और फिर साइंस कॉलेज लौट आए कोलकाता में नाइनटीन थर्टी एट में। लेकिन इस समय उनका इंटरेस्ट बदल गया। उनका इंटरेस्ट अब था न्यूक्लियर फिजिक्स में। पहले एस्ट्रोफिजिक्स में था, अब आ गया न्यूक्लियर फिजिक्स में। ये जो टॉपिक्स थे उस समय हमारे इंडिया में बहुत न्यू थे, बहुत फ्रेश टॉपिक्स थे। तो आप ये भी कह सकते हैं कि megnad Saha बहुत ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने एकदम फ्रेश कॉन्सेप्ट्स को इंडिया में लाने का कोशिश किया था, है ना। तो नाइनटीन फोर्टी सेवन में इंडिपेंडेंस के समय he established Institute of Nuclear Physics which later was named after him as Saha Institute of Nuclear Physics. तो Saha Institute of Nuclear Physics का उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट किया। He took the first effort to include nuclear physics in the curriculum of higher studies of science. तो तभी उन्होंने जो न्यूक्लियर फिजिक्स का जो करिकुलम था, न्यूक्लियर फिजिक्स का जो सिलेबस था, उन्होंने हमारे इंडिया के हायर स्टडीज़ के सिलेबस में उसको लाने के लिए उनका जो पहला एफर्ट था तब स्टार्ट हुआ नाइनटीन फोर्टी सेवन में, है ना। और डेवलपमेंट ऑफ साइंस के लिए, इसी फील्ड को और डेवलप करने के लिए वह पॉलिटिक्स भी ज्वाइन हो गए। कब? नाइनटीन फिफ्टी वन। हमारा देश तब आज़ाद होने के बाद चार ही साल हुआ था, न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री था, तो उस समय वह पॉलिटिक्स ज्वाइन हो सके ताकि हो, हो गए ताकि वह साइंस को और आगे ले जाए। Was elected as member of parliament. अच्छा, एम पी भी वो इलेक्ट हो गए। इसके आगे बढ़ते हैं न्यूक्लियर फिजिक्स इन इंडिया। जैसा कि आपको बताया कि उन्होंने न्यूक्लियर फिजिक्स ये सब जो नए टॉपिक्स हैं इनको इंडिया में इंडिया के करिकुलम में, हायर स्टडीज़ के करिकुलम में इंक्लूड करने का जो प्रयत्न था उनमें वो सक्सेस हो गए। He introduced the teaching of nuclear physics in Kolkata University at a time when people of the world had not witnessed the enormous impact of nuclear energy, not only in India. आप देख सकते हैं पूरे वर्ल्ड में तब पीपल ने उतना एनॉर्मस तरीके से इसको एक्सप्लोर नहीं किया था जो न्यूक्लियर एनर्जी थे। इसके बाद बढ़ते हैं जो उनका और एक अचीवमेंट है कि आइंस्टाइन थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के जो पेपर्स थे उन्होंने ट्रांसलेट करके इंग्लिश में प्रोड्यूस किए थे, ना। He devote the literature and taught himself with rare meticulous and basis of physics, carefully following books by great masters such as Planck's thermodynamics. इनको वो अध्ययन करते थे ताकि वो डिफरेंट फील्ड में इंटरेस्ट है, साइंस के हर एक फील्ड में वो जाना चाहते थे, इसलिए इस सब बुक को भी वो पढ़ते थे। Nurse the new worms along with original papers of Bohr Sommerfeld on quantum theory, quantum theory of atom के जो ओरिजिनल पेपर थे उनको भी वो एक्सप्लोर कर रहे थे। All his study armed him for the great contribution he was to make little later. थोड़े दिन बाद जो उनका जो सबसे बड़ा अचीवमेंट था कि together with S N Bose he made the first English translation of Einstein paper of relativity. तो आइंस्टाइन का जो पेपर था वो जर्मनी में था, तो जर्मनी से वह जर्मन से वह इंग्लिश में जो ट्रांसलेशन था उन्होंने वो पब्लिश किया। लेटर वो एक बुक के तौर पर पब्लिश हुआ, किसके साथ मिलकर? सत्येंद्रनाथ बोस के साथ मिलकर। तो उनका ट्रिब्यूट आप देख सकते हैं। हम आशा करते हैं कि आपको megnad Saha के बारे में जो महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं वो आपको पता चल।